Hello student, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था Solution के बारे में। Solution क्या होता है? Homogeneous mixture of two chemically non reactive substances. ठीक है, आज पढ़ते हैं suspension और colloidal Solution के बारे में। सबसे पहले देखो suspension. Suspension क्या होता है? Heterogeneous mixture in which the solute particle do not dissolve. Suspension में जो आपके सोल्यूट के पार्टिकल होते हैं वो डिजोल्व नहीं होते, वो पार्टिकल हमेशा उस Solution में, उस मीडियम में लटके रहते हैं। क्लियर है? तैरते रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है colloidal Solution. Colloidal Solution भी आप क्या बताओगे कि heterogeneous mixture in which the particles are uniformly spread throughout the solution, कि जो सोल्यूट के पार्टिकल हैं वो पूरे Solution में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। अगर यहाँ पे यूनिफॉर्म वर्ड देखें तो इससे आपको colloidal Solution है वो होमोजीनस लगता है, लेकिन अगर बात करें तो Solution है वो हिट्रोजीनस ही होता है। क्लियर है? कोलोइडल में जो सोल्यूट के पार्टिकल हैं वो छोटे होते हैं और उन्हें आप नेक्ड आइज से नहीं देख पाते, सिर्फ कुछ माइक्रोस्कोप की हेल्प से ही देख सकते हो। ठीक है, अब colloidal Solution की एक इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी होती है कि इसके जो पार्टिकल हैं वो किसी भी लाइट को स्कैटर करवा देते हैं। ठीक है, तो the scattering of beam of light by the colloidal particle is known as Tyndall effect. Clear है? टिंडल इफेक्ट आपको कहाँ पे ऑब्जर्व होता है कि जब किसी भी एक रूम में एक ही छोटे होल से लाइट आ रही है और वहाँ पे आपको छोटे-छोटे पार्टिकल हैं वो उड़ते हुए दिखाई देते हैं। ठीक है, तो ये आप घर में भी देखते हो कि कोई एक कमरा है, पूरे कमरे में अंधेरा हो और सिर्फ एक ही एंड से लाइट आ रही है, तो उस लाइट वाली जो डायरेक्शन है वहीं पे आपको छोटे-छोटे पार्टिकल है वो उड़ते हुए दिखाई देते हैं। ठीक है, अदरवाइज अगर लाइट ना आए तो पार्टिकल दिख ही नहीं रहे आपको, तो वो क्या होता है, colloidal Solution का ही एग्जाम्पल है। अब जैसे आपने Solution में पढ़ा था कि Solution के दो कंपोनेंट होते हैं, एक सोल्यूट एक सोलवेंट, वैसे ही colloidal Solution के भी दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है डिस्पर्स्ड फेज, एक होता है डिस्पर्सन मीडियम। डिस्पर्स्ड फेज है वो सोल्यूट के बराबर होता है, मतलब मान सकते हैं उसके बराबर, और डिस्पर्सन मीडियम को सोलवेंट के बराबर मान सकते हैं। अब कुछ एग्जाम्पल पढ़ते हैं।
colloidal solution के। देखो यहाँ पे हम लेते हैं डिस्पर्स्ड फेज, यहाँ पे डिस्पर्सन मीडियम, यहाँ पे उस Solution का जो टाइप है वो कौन सा टाइप होगा और उसके एग्जाम्पल। सबसे पहले हमने जो हमारा फेज है वो सॉलिड ले लिया और जो मीडियम है वो भी सॉलिड, ठीक है। तो उसका जो Solution बनेगा उसे बोलेंगे सॉलिड सोल। एग्जाम्पल है मिल्की ग्लास। अब मिल्की ग्लास मतलब देखो आप घरों में खिड़की वगैरह में ग्लास लगाते हैं, टाइम के साथ साथ वो ग्लास है वो डल हो जाता है, ठीक है। उस वो कैसे होता है, एक तो ग्लास है सॉलिड की फॉर्म में ही, प्लस में उसके ऊपर डस्ट वगैरह जाती है और डस्ट भी कैसी है, सॉलिड। तो ये है सॉलिड इन सॉलिड का एग्जाम्पल, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो फेज है वो तो लिक्विड फेज है और जो मीडियम है वो सॉलिड, मतलब हमें सॉलिड में लिक्विड को डालना है, तो इससे वो जो Solution बनेगा वो कौन सा होगा, जेल होगा, जेल बोलते हैं। एग्जाम्पल है चीज़, बटर। अगर घी की बात करो, घी में सॉलिड पार्ट ज़्यादा होता है और लिक्विड वाला पार्ट कम होता है, ठीक है। तो बटर किसका एग्जाम्पल है, इसका। और जो घी है और पानी है वो दोनों आपस में डिजोल्व भी नहीं होते, आपने पहले बोला है इसमें डिजोल्व नहीं होते हैं, ठीक है। थर्ड बात करते हैं, आपका फेज है गैस और मीडियम है सॉलिड। एग्जाम्पल आएगा स्पंज। स्पंज कैसे बेटा, देखो स्पंज आपने देखा होगा घरों में, या फिर आप घरों में ना देखा हो, जो सीट होती हैं किसी भी व्हीकल की सीट होती हैं वो फोम की बनी होती हैं। फोम कैसे कि कुछ एक पार्ट तो सॉलिड होता है, उसमें छेद होते हैं और उन छेद में क्या भरी होती है, गैस। क्लियर है। नेक्स्ट देखो हमारा फेज है सॉलिड और हमारा मीडियम है लिक्विड, मतलब लिक्विड के अंदर सॉलिड डाल रखा है। एग्जाम्पल आएगा मड। कीचड़ की बात करें तो वहाँ पे लिक्विड होता है, पानी होता है और पानी में मिट्टी है, मिट्टी मतलब सॉलिड है। क्लियर है। नेक्स्ट है दोनों ही लिक्विड है। एग्जाम्पल है मिल्क या फिर फेस क्रीम, और इस टाइप का दोनों में लिक्विड लिक्विड हो वो होता है इमल्सन। तो क्वेश्चन आ जाए कि what is emulsion, तो क्या बताओगे, emulsion is a colloidal sol of liquid and liquid, कि जहाँ पे डिस्पर्स फेज भी लिक्विड है और डिस्पर्सन मीडियम भी लिक्विड है। नेक्स्ट देखो अगर फेज हो गैस और मीडियम हो लिक्विड तो ये भी फॉर्म बनाता है, जैसे shaving cream. Next phase solid और मीडियम गैस, आप स्मोक बोलोगे बेटा, स्मोक में एयर ज़्यादा होती है, गैस ज़्यादा होती है, मतलब मीडियम हो गया, और उसमें धुएँ के पार्टिकल होते हैं सॉलिड की फॉर्म में। क्लियर। लिक्विड और गैस का देखें तो एरोसोल, फोग, धुंध होती है, धुंध में क्या होगी, हवा, हवा में जो वाटर वेपर्स हैं वो सस्पेंडेड रहती हैं। क्लियर। अब पढ़ते हैं methods of separation of component of mixture.
कि जो मिक्सचर आप बना रहे हो, मिक्सचर मतलब जिसमें दो या दो से ज़्यादा आपने कंपोनेंट यूज़ कर रखे हैं, अगर उन्हीं कंपोनेंट को दोबारा से सेपरेट करना हो तो कैसे सेपरेट करेंगे? तो देखो, अगर हेट्रोजेनस मिक्सचर की बात करें तो उन्हें तो हम सिंपल फिजिकल मेथड से ही सेपरेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप हैंड पिकिंग कर लो, हाथ से अलग कर लो या फिर फिल्टर कर लो, छान लो उनको, अलग अलग हो जाएँगे, ठीक है। लेकिन अगर बात करें होमोजेनस मिक्सचर की, तो होमोजेनस मिक्सचर के लिए स्पेशल मेथड यूज करने पड़ते हैं, और वो कौन-कौन से मेथड हैं? Evaporation, centrifugation, separating funnel, sublimation, chromatography, distillation, fractional distillation, crystallization. ये सारे के सारे जो मेथड हैं वो वन बाय वन पढ़ेंगे। उससे पहले एक बार हम डिफरेंस करते हैं true solution, colloid and suspension के बीच में। देखो, सबसे पहले हम प्रॉपर्टी का जिक्र करते हैं कि कौन-कौन से प्रॉपर्टी के बेस पे हमें डिफरेंस पढ़ेंगे। सबसे पहले ले लिया साइज ऑफ पार्टिकल। अगर ट्रू Solution की बात करें, ट्रू Solution का एग्जांपल है आपने वाटर में शुगर डिजोल्व कर ली, तो देखो जो शुगर है, हम यहाँ पे सोल्यूट के पार्टिकल के साइज का जिक्र करें तो सोल्यूट के उसका साइज है वो ten raise to power minus eight centimetre से भी छोटा होगा, ठीक है। colloidal में थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, ten raise to power minus seven से माइनस फाइव सेंटीमीटर के बीच में, और suspension के ten raise to power minus five centimetre से बड़े होंगे, ठीक है। अब बात करते हैं फिल्टरेबिलिटी की, मतलब फिल्टर कर सकते हैं क्या? तो इसके पार्टिकल बिल्कुल छोटे होते हैं, आपने पहले बताया, तो ये फिल्टर पेपर से भी पास हो जाते हैं, ये भी फिल्टर पेपर से पास हो जाते हैं, लेकिन suspension के पार्टिकल फिल्टर पेपर से पास नहीं होंगे। थर्ड प्रॉपर्टी है सेपरेशन, कि सेपरेट कैसे करेंगे। तो इसके पार्टिकल बिल्कुल छोटे हैं, फिल्टर पेपर से पास हो जाते हैं, तो फिल्टर पेपर से ये सेपरेट ही नहीं हो पाएँगे। ये भी फिल्टर से सेपरेट नहीं होते, ये फिल्टर पेपर से सेपरेट हो सकते हैं क्योंकि साइज है वो बड़ा है। स्टेबिलिटी देखो, स्टेबिलिटी अगर आपने पानी में चीनी घोल के छोड़ दी और चाहे आप दस दिन तक उस Solution को रख दो, वो Solution वैसा का वैसे रहेगा, मतलब स्टेबल है। colloidal की बात करें तो ये थोड़ा बहुत स्टेबल होता है। देखो colloidal Solution कौन सा होता है कि जो पार्टिकल है वो ऊपर उड़ रहे हैं, ठीक है ना, वो हमें दिखाई नहीं दे रहे, लेकिन अगर दस दिन के बाद देखोगे तो आपके उस कमरे में जितनी भी आपने चीज़ें रखे रखी हैं उन चीज़ों के ऊपर छोटे छोटे धूल के पार्टिकल वो सेटल डाउन हो जाते हैं, मतलब वो Solution है वो कम स्टेबल है, इसलिए जो पार्टिकल है वो नीचे बैठ गए, अदरवाइज वो हवा में उड़ते रहते। Suspension की बात करें तो बिल्कुल ही अनस्टेबल होता है। Suspension का एग्जाम्पल है धूल उड़ रही हो अच्छी सारी, ठीक है, एक बार धूल उड़ गई, दो मिनट के लिए छोड़ दो, वो धूल है वो नीचे सेटल डाउन हो जाती है, मतलब अनस्टेबल है वो। क्लियर है।
नेक्स्ट बात करते हैं सेटलिंग की। तो ये तो सेटल डाउन होते नहीं इसके पार्टिकल, इसके भी सेटल डाउन नहीं होते, इसके सेटल डाउन हो जाते हैं बॉटम पे। विजिबिलिटी आंखों से नहीं देख पाते, ये कब दिखेंगे, या तो लाइट स्कैटर हो रही तब, या फिर माइक्रोस्कोप से, इन्हें हम आराम से देख सकते हैं। डिफ्यूजिबिलिटी, साइज छोटा है तो ज़्यादा डिफ्यूज करेंगे, ये भी डिफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन इनका जो डिफ्यूजन है वो कम होता है। स्कैटरिंग ऑफ लाइट Solution नहीं करता, क्योंकि पार्टिकल बिल्कुल ही छोटा है, लाइट है वो बिना ही टकराए चली जाएगी, पास हो जाएगी। यहाँ पे स्कैटर हो जाती है और इसमें भी लाइट स्कैटर हो जाती है। नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ते हैं सेपरेशन मेथड।